शिवपाल यादव ने रामगोपाल यादव पर बोला जोरदार हमला सीएम योगी को दिया पत्र किया सारवज ने समाजवादी पार्टी के प्रमुख महासचिव प्रो रामगोपाल यादव की सोमवार को मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाद से उनके सरकारी आवास पर हुई मुलाका को लेकर उनके भाई शिवपाल सिंग यादव ने मंगलवार को निशाना साधा है सपा मुख्या अखिलेश यादव के चाचा शिवपाल ने कहा कि प्रो रामगोपाल ने सीम योगी से मिलने पर आजम खा नाहित हसन आदी कार्य करताओं के मामने क्यों नहीं उठाए शिवपाल यादव ने उस पत्र को भी इंटनेट मीडिया पर अपलोड कर सारवज ने कर दिया जिसे सोमवार को प्रो रामगोपाल मुख्यमंत्री योगी को सौप कर आये थे इस पत्र के साथ शिवपाल ने ट्वीट किया न्याय की यह लड़ाई अधूरी क्यों है आजम खा साहम, नाहिद हसन, शैजिल इसलाम और अन्यकार्य करताओं के लिए क्यों नहीं दरसंद प्रो रामगोपाल यादव सोमवार को अचानक सीएम योगी आदित्यनाथ से मिलने उनके आवास पर गए थे बात में सामने आया की प्रो रामगोपाल ने एटा के पूर्विधायक रामेश्वर सिंग यादव एवं उनके भाई जुगेंद्र सिंग यादव के उत्पीडन का मामला उठाया इस परिवार के खिलाफ पुलीस ने कड़ी कारवाई की है रामेश्वर यादव प्रो रामगोपाल के करीबी माने जाते हैं और हाल में उनके बारात घर को बुल्डोजर से तोड़ दिया गया था